आज के समय में KIDNEY STONE यानी गुर्दे में पथरी होना एक आम बात है, पर अगर समय रहते इस पर ध्यान ना दिया जाए और इलाज ना कराया जाए तो यह एक गंभीर और घातक समस्या भी बन सकती है। KIDNEY STONE यानी गुर्दे की पथरी को यूरोलिथियासिस, नेफ्रोलिथियासिस या रीनल कैलकुली के नाम से भी जानते हैं। नेफ्रोलिथियासिस और यूरोलिथियासिस में बस फ़र्क इतना है, जब गुर्दे की पथरी गुर्दे में रहती है तो तब इसको मेडिकल लैंग्वेज में नेफ्रोलिथियासिस कहते हैं, और जब गुर्दे की पथरी गुर्दे से निकलकर पेशाब के रास्ते में आ जाती है तो तब इसको मेडिकल लैंग्वेज में यूरोलिथियासिस कहते हैं। तो आज की इस वीडियो टेप में हम बात करेंगे गुर्दे में होने वाली पथरी के बारे में, पथरी किन कारणों से होती है और इसके क्या-क्या लक्षण और इलाज है और इससे जुड़ी कुछ अन्य बातें। तो चलिए आज की इस वीडियो टेप को प्ले करते हैं। गुर्दे की पथरी शरीर के मिनरल्स और पानी से बनी एक ठोस जमावट होती है, जिसका साइज एक रेत के दाने से लेकर गोल्फ के गेंद के जितना बड़ा हो सकता है। गुर्दे का काम पानी के लेवल को रेगुलेट करना है, जिससे शरीर में ना कम पानी हो ना ही ज्यादा। अगर शरीर में ज्यादा पानी हो जाए तो गुर्दे उसको यूरिन यानी पेशाब के रूप में शरीर से बाहर निकाल देते हैं। गुर्दे खून से वेस्ट और टॉक्सिन्स मटेरियल यानी शरीर से बेकार और शरीर को नुकसान देने वाले मटेरियल को फिल्टर करते हैं। गुर्दे हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए विटामिन डी को एक्टिव करते हैं और इसके साथ ही गुर्दे खून में सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम और फास्फोरस जैसे मिनरल्स का बैलेंस बनाए रखते हैं। लेकिन खाने में अधिक मात्रा में मिनरल्स यानी सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम और फास्फोरस होने के कारण वेस्ट मटेरियल गुर्दे से पूरी तरह बाहर नहीं निकल पाते हैं। बाद में यही वेस्ट मटेरियल धीरे-धीरे इकट्ठा होकर पत्थर यानी स्टोन का रूप ले लेते हैं, जिसे KIDNEY STONE यानी गुर्दे की पथरी कहते हैं। अब बात करें कि गुर्दे में होने वाली पथरी कितने प्रकार की होती है, तो KIDNEY STONE यानी गुर्दे में होने वाली पथरी चार टाइप की होती है, जिसमें पहली है कैल्शियम स्टोन, दूसरी है यूरिक एसिड स्टोन, तीसरी है स्ट्रुवाइट स्टोन, सिस्टीन स्टोन।
चौथी है।
अब इसमें बात करें कैल्शियम स्टोन की, तो कैल्शियम की पथरी गुर्दे में कैल्शियम ऑक्सलेट के कारण बनती है और गुर्दे में सबसे ज़्यादा जो पथरी बनती है वो कैल्शियम की ही पथरी होती है। अब बात करें यूरिक एसिड स्टोन की, तो पेशाब में यूरिक एसिड की मात्रा अधिक होने पर यूरिक एसिड पथरी बनती है। यह पथरी अधिकतर गठिया के मरीजों के गुर्दे में बनती है। अब बात करें स्ट्रुवाइट स्टोन की, यह पथरी उन महिलाओं में अधिकतर पाई जाती है जिनको गुर्दे और पेशाब के रास्ते में इन्फेक्शन होता है। और सिस्टीन स्टोन की बात करें तो गुर्दे की पथरी का यह टाइप बहुत ही कम देखने को मिलता है। सिस्टीन शरीर में मौजूद एक तरह का एसिड होता है जो कि सिस्टीन स्टोन या सिस्टीन पथरी बनने की वजह होता है। अब बात करें गुर्दे में पथरी किन कारणों से बनती है, तो KIDNEY STONE यानी गुर्दे में पथरी बनने की वजह खराब लाइफ स्टाइल है। अनहेल्थी लाइफ स्टाइल में कई ऐसे कारण हैं जो गुर्दे की पथरी बनने की वजह हो सकते हैं।
जैसे शरीर को जितने पानी की जरूरत होती है उससे कम पानी पीना, शरीर के वजन का तेजी से बढ़ना, जरूरत से ज्यादा प्रोटीन का सेवन करना, यूरिक एसिड के लेवल का बढ़ना, शुगर या सोडियम का ज्यादा सेवन करना। सोडियम वही मिनरल्स होता है जो नमक में पाया जाता है, तो बेसिकली ज्यादा नमक और मीठा खाने से भी गुर्दे में पथरी हो सकती है। इनके अलावा कैल्शियम दवाओं और दर्द से राहत देने वाली दवाओं का लंबे या ज्यादा समय तक सेवन करना, या फिर फैमिली में पहले किसी को गुर्दे की पथरी बनी हो तो आपको भी गुर्दे की पथरी हो सकती है, पर इसके चांसेस बहुत कम है। और इनके अलावा जिन महिलाओं के शरीर में एस्ट्रोजन हार्मोन की कमी होती है उन्हें भी गुर्दे की पथरी हो सकती है। साथ ही जिन महिलाओं की ओवरी निकल चुकी है उन्हें भी इस समस्या का सामना करना पड़ सकता है। अब बात करें कि गुर्दे में पथरी होने पर क्या क्या symptoms यानी लक्षण दिखाई देते हैं, तो ऐसा हमेशा जरूरी नहीं है कि पथरी के लक्षण दिखाई दे, क्योंकि कुछ मामलों में लोग गुर्दे की पथरी के लक्षण को बहुत कम महसूस करते हैं और वहीं कुछ मामलों में इसके लक्षण में बहुत ज्यादा दर्द और ब्लीडिंग की समस्या देखने को मिलती है। इसके साथ ही गुर्दे की पथरी के कुछ और भी symptoms यानी लक्षण हैं, जैसे पेशाब करते समय जलन और दर्द का महसूस होना, पेशाब के साथ साथ खून आना, बार बार पेशाब करने की इच्छा होना, उल्टी और बुखार होना, यूरिन ट्रैक्ट यानी पेशाब के रास्ते में इन्फेक्शन का होना, पेशाब के रंग में बदलाव आना, पसलियों के नीचे किनारे और पीठ में तेज दर्द का महसूस होना। अब बात करें गुर्दे में पथरी को डायग्नोस करने के लिए किए जाने वाले टेस्ट के बारे में, तो गुर्दे की पथरी को डायग्नोस करने के लिए यानी पता लगाने के लिए कि गुर्दे में पथरी है या नहीं और अगर है तो कितनी बड़ी है, तो डॉक्टर इसके लिए कुछ टेस्ट का सुझाव देते हैं, जैसे कि खून टेस्ट, यूरिन टेस्ट और इमेजिंग टेस्ट। और इनमें बात करें खून टेस्ट के बारे में, तो गुर्दे में पथरी होने पर के एफ टी, जी एफ आर जैसे खून टेस्ट किए जाते हैं और इन खून टेस्ट के दौरान डॉक्टर कैल्शियम और यूरिक एसिड आदि के लेवल को चेक करते हैं। खून टेस्ट किडनी की हेल्थ और अन्य मेडिकल कंडीशन के लिए भी जरूरी होता है। और बात करें यूरिन टेस्ट यानी पेशाब के जांच की, तो इस टेस्ट के दौरान डॉक्टर इस बात का पता लगाते हैं कि आपके यूरिन यानी पेशाब में पथरी बनाने वाले मिनरल्स अधिक है या फिर पथरी को बनने से रोकने वाले सबस्टेंसेस कम है। और बात करें इमेजिंग टेस्ट के बारे में, तो इस टेस्ट के दौरान डॉक्टर आपके गुर्दे की पथरी को देख सकते हैं। इस टेस्ट में एक्सरे, सीटी स्कैन और अल्ट्रासाउंड आदि शामिल है। और अगर इन टेस्ट के दौरान गुर्दे में पथरी पाई जाती है तो डॉक्टर पथरी का एनालिसिस करते हैं, जिसमें डॉक्टर यह पता करते हैं कि गुर्दे में पथरी एक है कि एक से ज्यादा है और साथ ही पथरी का साइज क्या है और टाइप क्या है। और यह भी पता करते हैं कि पथरी की वजह से कहीं गुर्दे में इन्फेक्शन तो नहीं हो गया है। तो अब बात करें KIDNEY STONE यानी गुर्दे में पथरी होने पर किन दवाई का इस्तेमाल किया जाता है, तो दवाई और सही परहेज से पथरी को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ के पेशाब के रास्ते से शरीर से बाहर निकाला जा सकता है, जिसके लिए ये कुछ दवाइयाँ हैं, जिनमें पहली है सिस्टोन। हिमालय सिस्टोन दवाई गुर्दे की पथरी को पेशाब में घोलने में मदद करती है, जिससे कि पथरी पेशाब के रास्ते शरीर से बाहर निकल जाती है। गोलियां पेशाब करने में दर्द, पेशाब में खून आना और पेशाब के दौरान जलन जैसी बीमारियों के इलाज में भी मदद करती है। हिमालय सिस्टोन टैबलेट आयुर्वेदिक फॉर्मूले से बनी है और यह शरीर के लिए सुरक्षित है। हिमालय सिस्टोन टैबलेट और सिरप खरीदने के लिए आपको डॉक्टर के पर्चे की भी जरूरत नहीं है।
इसके बाद दूसरी दवाई है stone one B six syrup. Stone one B six oral solution यानी पीने की दवाई होती है, जो तीन salt, potassium citrate, magnesium citrate और विटामिन बी सिक्स यानी पायरिडोक्सिन से मिलकर बनी होती है। इसका इस्तेमाल गुर्दे की पथरी के इलाज और रोकथाम में किया जाता है। यह गुर्दे में मौजूद पथरी को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर पेशाब के साथ शरीर से बाहर निकाल देती है। और तीसरी दवाई है एलोप्यूरिनॉल। यूरिक एसिड के कारण बनने वाली गुर्दे की पथरी के लिए डॉक्टर आमतौर पर एलोप्यूरिनॉल लेने की सलाह देते हैं। एलोप्यूरिनॉल एक एलोपैथिक दवा है। एलोपैथिक दवा को लोग आमतौर पर अंग्रेजी दवा भी कहते हैं। एलोप्यूरिनॉल आपके शरीर में यूरिक एसिड के बनने को कम करने में हेल्प करती है, इसलिए यह गुर्दे में नई पथरी बनने से रोकती है और जो पथरी गुर्दे में पहले से मौजूद होती है उसको बड़ी होने से रोककर उसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर पेशाब के रास्ते से शरीर से बाहर कर देती है। यह तीनों दवाई ही गुर्दे की पथरी के इलाज के मामले में बहुत अच्छी है, क्योंकि इनका रिजल्ट बहुत अच्छा आता है। अब बात करें गुर्दे की पथरी के लिए कुछ घरेलू इलाज के बारे में, तो KIDNEY STONE यानी गुर्दे की पथरी को ठीक करने के लिए शुरुआती दौर में लोग घरेलू उपचार को ही आजमाते हैं, जैसे कि अनार का रस। अनार में मौजूद पोटेशियम आपके शरीर में बनने वाले मिनरल क्रिस्टल्स को रोकता है, जिसके कारण पथरी नहीं बनती। यह आपके यूरिन में एसिड लेवल को भी मेंटेन रखता है। और दूसरा घरेलू उपचार है सेब का सिरका। सेब का सिरका गुर्दे की पथरी के लिए एक बेहतरीन घरेलू उपचार है। इसमें मौजूद साइट्रिक एसिड गुर्दे की पथरी को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ के उसको पेशाब में घोलने में हेल्प करता है, ताकि यह पेशाब के साथ शरीर से बाहर निकल जाए। और इसके साथ ही सेब का सिरका टॉक्सिक सब्सटेंस यानी ऐसे पदार्थ जो शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं उनको भी निकालने और किडनी को साफ करने में हेल्प करता है। तीसरा घरेलू इलाज है ग्रीन टी। गुर्दे की पथरी के लिए घरेलू उपचार में ग्रीन टी का सेवन किया जा सकता है। यह गुर्दे में जमे हुए कैल्शियम को हटाने में और ऑक्सलेट एक्सक्रीशन को कम करने में हेल्प करती है। और चौथा घरेलू इलाज है पानी का सेवन करना। शरीर को हाइड्रेट रखने के लिए भरपूर मात्रा में पानी को पीना बहुत जरूरी है। यह टॉक्सिक सब्सटेंसेस के साथ साथ KIDNEY STONE यानी गुर्दे की पथरी को शरीर से बाहर निकालने में हेल्प करता है। ऐसे में सामान्य तौर पर रोजाना 10 से 12 गिलास पानी पीना बहुत जरूरी होता है। इसके बाद बात करते हैं गुर्दे की पथरी से बचाव और परहेज के बारे में। तो इसके लिए आपको कुछ पॉइंट्स फॉलो करने पड़ेंगे, जैसे स्मोकिंग ना करें और शराब ना पिए, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिए, जंक फूड या फास्ट फूड को ज़्यादा ना खाए, हमेशा न्यूट्रिशियस खाना खाना चाहिए और खाने में ज़्यादा नमक ना हो, अपने कोलेस्ट्रॉल लेवल, शरीर के वजन और ब्लड प्रेशर यानी बीपी को मेंटेन करके रखें। और अगर आपको डायबिटीज यानी शुगर है तो फिर शुगर लेवल को भी मेंटेन रखें। दर्द से राहत देने वाली दवाओं का कम से कम इस्तेमाल करें। और अब आखिर में बात करते हैं Surgery की। दवाई और परहेज से अगर गुर्दे की पथरी शरीर से बाहर नहीं निकलती है तो फिर इसको बाहर निकालने के लिए Operation की जरूरत पड़ सकती है।
जैसे कि laser lithotripsy, extracorporeal shock wave lithotripsy, tunnel surgery और यूट्रोस्कोपी। जिसमें अगर बात करें लेजर लिथोट्रिप्सी की, लेजर लिथोट्रिप्सी में सर्जन लेजर फाइबर द्वारा होल्मियम एनर्जी का यूज करके पथरी को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ते हैं ताकि वे आसानी से पेशाब के रास्ते से शरीर से बाहर निकल सके। और वहीं एक्स्ट्राकोर्पोरियल शॉक वेव लिथोट्रिप्सी में सर्जन गुर्दे की बड़ी पथरी को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ने के लिए साउंड वेव तरंगों का यूज करते हैं, जिससे वे पेशाब के रास्ते से शरीर से बाहर निकल सके। हालांकि इस Operation के दौरान किडनी के आसपास दर्द और खून का बहना महसूस हो सकता है। और बात करें टनल Surgery की, टनल Surgery में सर्जन पीठ में एक छोटा सा चीरा लगाते हैं और उसके माध्यम से गुर्दे की पथरी को निकालते हैं। जब पथरी गुर्दे में रुकावट पैदा करती है या पथरी से इन्फेक्शन हो जाता है, तब डॉक्टर टनल Surgery की सलाह देते हैं। इस Surgery की सलाह तब भी दी जाती है जब पथरी पेशाब के रास्ते में फंस जाती है या जब बहुत ज़्यादा दर्द हो और इमरजेंसी कंडीशन बन जाए। और बात करें यूट्रोस्कोपी की, तो सर्जन यूट्रोस्कोपी की सलाह तब देते हैं जब पथरी पेशाब के रास्ते या यूरिनरी ब्लैडर यानी पेशाब की थैली में फंस जाती है। इस Surgery को करने के लिए एक विशेष उपकरण का प्रयोग होता है जिसे यूट्रोस्कोप कहते हैं। इस प्रक्रिया में एक छोटा कैमरा एक छोटे तार से जुड़ा होता है जो जहां से पेशाब शरीर से बाहर आता है वहां से शरीर के अंदर डाला जाता है। इसके बाद सर्जन स्टोन यानी पथरी को इकट्ठा करने के लिए एक छोटे से पिंजरे जैसे उपकरण का यूज करते हैं। और आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।